नमस्कार, मैं ASIT NATH और बात करनी थी रेलवे के निजीकरण की जो कोशिशें चल रही हैं उस पर। यही वादा था हमारा आपका। तो पहले कोई एक आदमी लिख दीजिए जरा कि आवाज़ मेरी ठीक ठाक मिल रही है कि नहीं है आपको, कुछ तकनीकी दिक्कत तो नहीं है। फिर जो मैं समझ पा रहा हूँ इस निजीकरण को, रेलवे के निजीकरण की कोशिशों को, उस पर अपनी राय आपके सामने मैं रखूंगा। तो कोई एक आदमी बस ये लिखिए कि आ, अच्छा आवाज़ आ रही है, ठीक है, चलिए संदेशा आ गया, आवाज़ आ रही है, क्लियर है, कोई तकनीकी दिक्कत भी नहीं है। <clears throat> पहले आई ईस्ट इंडिया कंपनी, हम सब जानते हैं, पैसे के बल पर और बाद में आ, ताकत और पैसा दोनों के दम पर उसने भारत पर शासन शुरू किया। छोटे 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 राजा रजवाड़ों को मिलाते गए, तोड़ते गए, फोड़ते गए, आपस में लड़ाते गए और धीरे धीरे ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना सिक्का जमा लिया, हुकूमत उसने स्थापित कर ली ईस्ट इंडिया कंपनी ने। अठारह सौ सत्तावन में जब आज़ादी की पहल, पहली लड़ाई छिड़ी, मंगल पांडे, वीर कुंवर सिंह, लक्ष्मीबाई समेत बाकी तमाम लोगों ने जब वो लड़ाई शुरू की, तब ईस्ट इंडिया कंपनी को लगा कि भैया हम तो धंधा करने वाले लोग हैं, बिजनेस करने वाले लोग हैं, ये शासन करना हमारा काम नहीं है, हमसे ये ना हो पाएगा कि अपने गुंडों मवालियों को लेकर हम राजा रजवाड़ों की सेना से लड़ते रहें। लेकिन तब तक उन्होंने भारत के बड़े हिस्से पर कब्जा तो कर ही लिया था, लगभग पूरे भारत पर। तो अठारह सौ सत्तावन में ईस्ट इंडिया कंपनी, जो ब्रिटेन की कंपनी थी, ने ब्रिटिश हुकूमत से एक समझौता किया और उस समझौते के तहत उसने हिंदुस्तान की हुकूमत का सौदा कर लिया और वो ब्रिटिश हुकूमत के हवाले कर दिया ईस्ट इंडिया कंपनी ने। और अठारह सौ सत्तावन के बाद भारत पर सीधे ब्रिटेन से, इंग्लैंड से शासन चलने लगा। ईस्ट इंडिया कंपनी ने हुकूमत ही सौंप दी। देखिए कितना खेल हुआ है। कंपनी आई व्यवसाय करने, उसने पहले आपके देश पर कब्जा कर लिया। जब उसे लगा कि नहीं शासन करना और बिजनेस करना दोनों अलग अलग चीजें हैं, तो उसने शासन करने वाले को ही भारत को सौंप दिया कि अब आप शासन कीजिए, और तब से अंग्रेजों का शासन हो गया। <clears throat> मतलब अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक ब्रिटिश हुकूमत के अधीन हमारा आपका देश रहा। ये एक छोटा सा इतिहास है जो हम सब पहले से जानते हैं, आप भी जानते हैं, इसमें कोई नई बात तो मैं आपको बता नहीं रहा हूं, लेकिन इसमें अब बात नई कहां आ रही है वो समझने की जरूरत है। भारत सरकार ने एक सौ नौ रूटों पर एक सौ नौ रूटों पर ट्रेन चलाने के लिए निजी कंपनियों से रिक्वेस्ट फॉर क्वालिफिकेशन आमंत्रित किया है।
2023 के अप्रैल महीने से 109 रूटों पर 109 जोड़ी, मतलब 218 रेलगाड़ियां निजी कंपनियों के अधीन चलाने की तैयारी है। चलिए प्रभात जी, आपको मैं इनवाइट कर रहा हूं, ठीक है। विनीत कुमार शर्मा जी, प्रभात कुमार तिवारी, मनोज यादव जी, आप सब लोगों का धन्यवाद, आप लोग बने हुए हैं हमारे साथ। प्रभात कुमार तिवारी जी, चलिए सब लोग बने हुए हैं। तो 2023 के अप्रैल महीने से तैयारी है, 109 रूटों पर 109 जोड़ी, मतलब कुल 218 ट्रेनें अब निजी कंपनियां चलाएंगी। अब रेलवे के निजीकरण के पक्ष में जो सरकार के तर्क हैं, मैं आज सिर्फ उसी पर चर्चा करूंगा। बहुत ही मजेदार है नीरज भाई, नीरज कुमार राउत जी सुनिएगा, बहुत ही मजेदार तर्क है ये सरकार का, आपको हंसी आएगी। रेलवे के निजीकरण के पक्ष में जो सरकार का तर्क है वो ये है कि इससे रेलवे में नई तकनीक आएगी, मरम्मत का खर्च कम होगा, यात्रा समय पर पूरी होगी, यात्रियों की सुरक्षा बढ़ेगी, रेलवे में नौकरियां <laughs> बढ़ेंगी और लोगों को विश्व स्तरीय सुविधाएं मिलेंगी। एक बार फिर सुन लीजिए सरकार का तर्क, दोहरा दे रहा हूं मैं। निजीकरण के पक्ष में सरकार का तर्क है कि इससे रेलवे में नई तकनीक आएगी, मरम्मत का खर्च कम होगा, यात्रा समय पर पूरी होगी, यात्रियों की सुरक्षा बढ़ेगी, रेलवे में नौकरियां बढ़ेंगी और लोगों को विश्वस्तरीय सुविधाएं मिलेंगी। अब ये सारे तर्क जो हैं झूठ की गठरी से निकाले गए हैं, एक एक कर हम इन पर चर्चा कर लेते हैं। पहला तर्क है कि निजीकरण से रेलवे में नई तकनीक आएगी। अब मेरा सवाल है अपनी सरकार से कि सरकार को नई तकनीक लाने से किसी ने रोका है क्या कि इसके लिए रेलवे का निजीकरण जरूरी है? क्या सरकार को नई तकनीक लाने से किसी ने रोका है? नीतू दीदी प्रणाम, सुनिएगा, सरकार कह रही है कि भाई रेलवे का निजीकरण होगा तो इससे नई तकनीक आएगी रेलवे में, तो क्या स, सरकार को किसी ने रोका है नई तकनीक लाने से? जब तक निजी कंपनी को नहीं दीजिएगा नई तकनीक नहीं आएगी क्या? और तकनीक के मामले में अगर ये सरकार कहे कि निजी कंपनी को देंगे, ये तो चरम परम वैज्ञानिकों वाली सरकार है भाई। ये तो वैसी सरकार है जो चीन के मिसाइल हमलों से भारतीय सेना को बचाने के लिए बॉर्डर पर गोबर के बंकर बनाने का सुझाव दे चुकी है। वो तकनीक ये जानती है। नाले से गैस, नाले के गैस से चाय बनाने की तकनीक ये सरकार जानती है। बादलों में राडार फेल हो जाने की तकनीक ये सरकार जानती है। राडार फेल हो गया बादल, बादलों की वजह से और मैंने कहा हमले कर दो। भाई ऐसे चरम परम वैज्ञानिक ये बात कहेंगे कि भाई तकनीक निजी कंपनियां लाएंगी।
तो मतलब हैरानी होती है भला उस सरकार को रेलवे में नई तकनीक लाने के लिए निजी कंपनियों की क्या जरूरत है, ऐसे चरम परम वैज्ञानिक जिस सरकार में बैठे हो, बताइए। और एक और सवाल है भाई, निजी तकनीक बहुत जरूरी है, सबके लिए जरूरी है, दुनिया के हर देश के लिए जरूरी है कि नई तकनीक हो हमारे पास। लेकिन क्या नई तकनीक प्राइवेट कंपनियों की बपौती है? सरकार, सरकार या सरकारें नई तकनीक नहीं ला सकती? बपौती है क्या प्राइवेट कंपनियों की कि प्राइवेट कंपनियां ही आएंगी तो नई तकनीक की बात होगी? मनोज भाई कैसे हैं आप? तो ये तर्क पूरी तरह से जो है ना, सरकार का ये तर्क मुझे बिल्कुल ही झूठा दिख रहा है कि भाई नई तकनीक, ये ठीक वैसा ही है, आ, वैसा ही तर्क है जैसा कहा गया था कि गुरु नानक देव, बाबा गोरखनाथ और संत कबीर एक साथ बैठकर इन लोगों ने आध्यात्मिक चर्चा की थी। ठीक उसी तरह का झूठ ये है कि नई तकनीक प्राइवेट कंपनियां ही लाएंगी। अब सरकार के दूसरे दावे की चर्चा कर लेते हैं। सरकार का दूसरा दावा है कि भाई इससे मरम्मत का खर्च कम होगा। सन्नी शारद कैसे हो भाई? बहुत दिनों के बाद सन्नी शारद के दर्शन हो रहे हैं। एक अच्छे पत्रकार हैं आप, बहुत ही मेहनत करते हैं आप और सरोकारी पत्रकार हैं। उम्र में आप मुझसे काफी छोटे हैं, पेशे में भी बहुत बहुत दिनों के बाद आप आए होंगे, लेकिन आपकी मेहनत और आपकी लगन को देखकर आपको मैं नमस्कार करता हूं। अच्छे पत्रकार हैं, सरोकार के साथ खड़े रहना है मेरे भाई, छोड़ना नहीं है। तो सरकार का दूसरा दावा है कि रेलवे के निजीकरण से मरम्मत का खर्च कम होगा। यह दावा भी उसी तरह का है। अब यह भी झूठ की पोटली से निकला कोई दावा है, आप देखते जाइए। रेलवे के निजीकरण के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर सरकार को ही देना है, वो भारतीय रेलवे का होगा। निजी कंपनियां ना अपना रेलवे लाइन बिछाने जा रही हैं, ना अपने बिजली के खंभे गाड़ने जा रही हैं, ना खुद के लिए बिजली का उत्पादन करने जा रही हैं। ये सब कुछ सरकार को देना है। निजी कंपनियां इन पर बहुत तेज गाड़ियां चलाएंगी, बहुत तेज गाड़ियां चलाएंगी तो पटरियां घिसेंगी और उखड़ेंगी हमारी आपकी, मतलब सरकार की। अरुण कुमार अवस्थी जी नमस्कार। तो पटरियां उखड़ेंगी हमारी आपकी, मतलब सरकार की। बिजली लाइन ये भी सरकार को मेंटेन करना है, मतलब हमारे आपके पैसे से वो भी मेंटेन होना है। सरकार इस पर आने वाला खर्च ना तो रेल मंत्री के जेब से लेने जा रही है, ना प्रधानमंत्री के भत्ते से, वो हमारी आपकी जेब से ही जाना है। और निजी कंपनियां रेल जो गाड़ियां वो चलाएंगी 109 जोड़ी, उनकी बॉगी का रखरखाव करेंगी, उनके डब्बों का रखरखाव करेंगी। तो निजी कंपनियां अपनी जेब से तो करेंगी नहीं, वो भी तो हमारी आपकी जेब से ही करेंगी ना। सच्चाई यही है। मतलब सरकार भी जो उनके लिए पटरियां मेंटेन करे, बिजली की लाइन मेंटेन करे या बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन करेगी, वो खर्चा भी हमको आपको अपनी जेब से देना होगा। और निजी कंपनियां उस पर जो धड़ाधड़ ट्रेन दौड़ाएंगी, उनकी बॉगी के मेंटेनेंस और बाकी खर्चे भी हम ही आपको देना पड़ेगा। मतलब दोनों तरफ से मारे गए गुलफाम ही। तो सरकार का ये तर्क भी झूठा है।
अब बात करेंगे तीसरे तर्क की। निजीकरण के पक्ष में सरकार का तर्क है कि इससे यात्रा समय पर पूरी होगी। अरे वाह भाई, आप क्यों नहीं समय पर पूरी करवा देते यात्रा? किसने रोक रखा है आपको? नेहरू जी ने ट्रेन की रफ्तार कम कर दी है कि रास्ते में खड़े होकर आपके ड्राइवर को चाय पिलाने लगते हैं, क्या कर लेते हैं? चलाइए ना समय पर ट्रेन, पहुंचाइए समय पर ट्रेन, किसने आपको रोका है? इतना बड़ा महकमा है, इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इतना बड़ा नेटवर्क है, दुनिया का दूसरे, दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता है रेलवे, सबसे ज्यादा लोगों को नौकरी रेलवे ने दी है, तो इतने कर्मचारी हैं आपके पास, क्यों नहीं समय पर आप ट्रेन पहुंचा सकते हैं? और जब आप नहीं पहुंचा सकते तो भाई निजी कंपनी ऐसा क्या कर लेंगी कि उसी पटरी पर, उसी इंफ्रास्ट्रक्चर पर वो जल्दी पहुंचा देंगी? रास्ते में बाज लेके ट्रेन को उड़ जाएगा क्या कुछ दूर? कैसे हो जाएगा ये? आप उसको सुविधाएं देंगे तब तो, मतलब उन कंपनियों की गाड़ियों के लिए आप बाकी तमाम गाड़ियां रोकेंगे जहां तहां अलग-अलग स्टेशनों पर, ताकि उनकी गाड़ी समय पर पहुंच सके। करेंगे ना आप ये काम? तो यही काम आप कीजिए ना भाई, आप ही चलाइए और समय पर पहुंचा दीजिए। निजी कंपनियों के लिए जो आप पटरियों पर बिछे जा रहे हैं, सो खुद आम जनता के लिए बिछ जाइए ना, आप ही पहुंचा दीजिए समय पर ट्रेनें। निजी कंपनियां पहुंचा देंगी, आप ही की पटरी, आप ही का इंफ्रास्ट्रक्चर, बस निजी कंपनियों की गाड़ियां चलने लगेंगी तो वो समय पर पहुंच जाएंगी। ऐसा तो नहीं होगा। इसका मतलब आप उनके लिए वो तमाम सुविधाएं देंगे और जो निजी गाड़ियों में सवार नहीं होंगे उनके लिए तमाम दुविधाएं उत्पन्न करेंगे, परेशानियां पैदा करेंगे कि वो फंसे रहे स्टेशनों पर और निजी वाली गाड़ियां जल्दी जल्दी निकलें। इसका मतलब तो यही है ना कि अगर मैं निजी ट्रेन से नहीं जाता, मैं सरकार की, अपनी भारत सरकार की ट्रेन पर बैठता हूं, तो आप मेरी गाड़ी को आउटर पर, हॉल्ट पर, स्टेशन पर, जहां स्टॉपेज नहीं है वहां भी घंटों रोक देंगे, <coughs> माफ कीजिए, ताकि प्राइवेट कंपनी की गाड़ी जल्दी निकल जाए। मतलब आप मुझे परेशान करेंगे, मुझ जैसे करोड़ों भारतीयों को आप सिर्फ इसलिए तंग करेंगे क्योंकि निजी गाड़ियों पर चढ़ने वाले लोग जल्दी पहुंच जाए, निजी कंपनियों की गाड़ी समय पर पहुंच जाए और निजी कंपनियों का व्यवसाय खूब बढ़े, निजी कंपनियों से आपको खूब चंदा मिले और बाद में आप ये कह के कि निजी कंपनियां अच्छा काम कर रही हैं, सारी गाड़ियां उनको दे दें, यही ना। उनके लिए अलग से तो कोई रेल लाइन आप बिछा नहीं रहे, तो उन्हीं पटरियों पर वो कैसे समय पर गाड़ियां पहुंचा देंगे? आप क्यों नहीं पहुंचा पा रहे हैं? ये आपकी नाकामी है। आपका महकमा काम करने वाला है, आपका रेल मंत्री काम नहीं ले पा रहा है और आपका रेल मंत्री काम नहीं ले पाएगा। हरिशंकर भैया कैसे हो, ठीक हो? आपका रेल मंत्री काम नहीं ले पाएगा तो आप अपने रेल मंत्री को हटाएंगे कि रेलवे को ही बेच देंगे? क्या तर्क है ये? रेल मंत्री से काम लीजिए, रेल मंत्री काम नहीं कर पा रहे, हटाइए भाई। कई सांसद चुन के हम लोगों ने भेजे हैं ना, किसी और को बना दीजिए। आपके पास काबिल सांसदों की कमी नहीं है।
एक से एक काबिल सांसद आपके यहाँ भरे पड़े हैं, सब गोबर से गैस निकालने वाले ही नहीं है चाय के लिए, योग्य लोग भी हैं। तो बनाइए उनमें से किसी को मंत्री। मंत्री आपका काम नहीं कर पा रहा है तो आप रेल बेच देंगे, अजीब तर्क है। उन्हीं पटरियों पर निजी कंपनियाँ समय पर ट्रेन चला देंगी, आप नहीं चला पा रहे हैं, क्या तर्क है ये? तो आपका ये तर्क भी बकवास है। अब हम चौथे तर्क की बात करते हैं, यात्रियों की सुरक्षा बढ़ेगी। रेलवे के निजीकरण के पक्ष में एक तर्क यह भी दिया जा रहा है कि इससे यात्रियों की सुरक्षा बढ़ेगी। अब कैसे बढ़ जाएगी यात्रियों की सुरक्षा? मैं तो ये सोच के हैरान हूँ कि क्या हम लोग निजी कंपनियों के ट्रेन में टिकट खरीदने जाएँगे तो वो लोग हमें अलग से आ, कोई सुरक्षा कवच पहना देंगे क्या टिकट के साथ ही? राजेंद्र मिश्रा जी नमस्कार, शादाब भाई कैसे हो भाई? क्या टिकट के साथ निजी कंपनी वाले हमें कोई सुरक्षा कवच पहना देंगे, या हमारी बर्थ के नीचे कोई सुपरमैन टाइप का चमगादड़ लटका होगा कि अगर हादसा हो गया तो हमें लेके वो फुर से उड़ जाएगा और हमें चोट भी नहीं लगने देगा? क्या कर लेंगे निजी कंपनी वाले? बहुत देर से आए हो अंकुर, समय का ख्याल रखा करो। क्या कर लेंगी निजी कंपनियाँ? मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि निजी कंपनियाँ सुरक्षा देंगी, भाई क्या सुरक्षा देंगी? कवच पहना देंगी हमें, या कोई सुपरमैन लटका देंगी हमारी बर्थ के नीचे कि अगर कोई हादसा हुआ तो वो झट से हमें सुपरमैन लेके उड़ जाएगा, हमें कुछ नहीं होने देगा। तो सरकार का ये तर्क भी हमें नहीं पच रहा है कि निजी कंपनियाँ ट्रेन चलाएँगी तो इससे यात्री सुरक्षित हो जाएँगे, तो उनका ये तर्क भी झूठा है। अब पांचवें तर्क की बात करते हैं। पांचवा तर्क आप सबको हंसाने वाला है भाई। तर्क इनका ये है, प्रणव प्रभाकर पांडे जी नमस्कार, कैसे हैं आप? संजीव प्रसाद जी कैसे हैं? शारदा सुमन राज जी कैसी हैं आप? अपूर्व, तुम लेट आते हो भाई, समय पर आया करो लाइव में, समय का ख्याल रखो, ऑफिस भी देर से आते थे तुम, नहीं समय पर आते थे। <laughs> तो पांचवा तर्क है कि अपूर्व काफी का मेहनती आदमी है, काम करने वाले आदमी है, मैं जानता हूं, छोटे भाई हैं मेरे। पांचवा तर्क है कि रेलवे में नौकरियाँ बढ़ेंगी। अब इस तर्क पे आप हंस सकते हैं, मतलब सरकार जिस ट्रेन को चलाने के लिए, अगर इसको मैं ऐसे समझूं, यश बौड़ाई भाई कैसे हैं आप, सरकार जिस को पायलट रखती है, क्या प्राइवेट कंपनी आके पाँच लोको पायलट रखने लगेंगी? कैसे रोजगार बढ़ेगा मुझे कोई बता दीजिए। सरकारी ट्रेनों में हमने देखा है पीछे एक गार्ड साहब बैठे रहते हैं, तो क्या प्राइवेट कंपनियाँ चार गार्ड साहब बैठा देंगी कि आ, नमस्ते शारदा सुमन राज जी, तो आ, प्राइवेट कंपनियाँ चार गार्ड बैठा देंगी क्या कि वो आराम से प्ले कार्ड खेल सकें? क्या करेंगी प्राइवेट कंपनियाँ कि इससे रोजगार बढ़ जाएगा? कोई मुझे बता दे। अजीब हाल है, कुछ भी तर्क दे देना है, कुछ भी बोल देना है, ये कैसे हो सकता है? मानवेंद्र सिंह चौहान जी को नमस्कार। ये कैसे संभव है? मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ।
कि निजी कंपनियां ट्रेन चलाएंगी तो उसे रेलवे में नौकरियां बढ़ जाएंगी, ये तर्क कोई कैसे मान ले भाई? पूरी दुनिया जानती है कि निजी कंपनियां कम से कम लोगों में ज्यादा से ज्यादा काम करवाती हैं और वो बाकी नियम कानून इन तमाम चीजों का बहुत ध्यान नहीं रखती। एक आदमी से तीन तीन आदमी का काम करवाना, शिफ्ट से ज्यादा काम लेना, ये सब होता है ना। जी प्रणाम काव्या जी प्रणाम। ये कैसे मान लिया जाए कि निजी कंपनियां ट्रेन चलाएंगी तो उससे नौकरियां बढ़ जाएंगी? हास्यास्पद है ना ये तर्क। हाँ, सुरक्षा पर बात हो चुकी है, आ, निजी कंपनियां दुरुस्त कार्य करेंगी, सुरक्षा तगड़ा होगा निजीकरण से। कैसे सुरक्षा तगड़ा हो जाएगा? आप लिखिए, मैं फिर उसको इसमें मेंशन करता हूं। इससे सुरक्षा कैसे तगड़ा हो जाएगा, क्या ऐसा कर लेंगे निजी कंपनियां कि उससे सुरक्षा तगड़ा हो जाएगा? ये इसको जरा लिखिए तो मैं उसको मेंशन करता हूं इसमें। प्रणव प्रभाकर पांडे जी, यस भाई बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब ये करें कि भाई वो नौकरियां बढ़ेंगी, हम सब जानते हैं कि प्राइवेट कंपनीज कम लोगों में ज्यादा काम लेती हैं। ये करें कि नहीं प्राइवेट कर देंगे तो नौकरियां बढ़ जाएंगी, मतलब एक गार्ड की जगह चार गार्ड हो जाएंगे, प्ले कार्ड खेलने में मजा आएगा, गार्ड साहब अकेले बोर होते हैं। एक लोको पायलट की जगह चार लोको पायलट आ जाएंगे, ये कैसे हो जाएगा? समझ में नहीं आता। अब आइए हम जान लें छठे तर्क की बात। छठा तर्क भी बहुत अजीब है। उन्होंने कहा है कि भाई रेलवे का निजीकरण हो जाने से यात्रियों को विश्व स्तरीय सुविधाएं मिलेंगी। विश्व स्तरीय सुविधाएं, कमाल है ये। विश्व स्तरीय सुविधाएं कैसी भाई, आप क्यों नहीं दे पाते हैं? भाई आप सरकार में हैं, आप ही दे दीजिए विश्व स्तरीय सुविधाएं। कई ट्रेनों के टिकट तो आपने ऐसे ही बढ़ा रखे हैं, फ्लैक्सी एक कर रखा है आपने, तो क्या सिर्फ वसूलने के लिए, सुविधाएं देने के लिए नहीं है फ्लैक्सी टिकट? बाल कृष्णा जी नमस्कार, कैसे हैं आप? तो आ, आप ही सुविधाएं बढ़ाइए ना विश्व स्तरीय, किसने मना किया है? फ्लैक्सी टिकट ले रहे हैं, सुविधाएं क्या दे रहे हैं आप बताइए जरा लोगों को। हवाई जहाज से भी ज्यादा कभी कभी ट्रेन की टिकट की कीमत हो जाती है ये फ्लैक्सी के चक्कर में। क्यों भाई, क्या दे देते हैं आप ट्रेन में कि हवाई जहाज से ज्यादा महंगी हमारी यात्रा होगी? अचानक किसी को कुछ हो जाता है, उसे अस्पताल जाना होता है, बच्चे बाहर पढ़ रहे होते हैं उनके पास जाना होता है, किसी परिजन के पास जाता होता है, झट से लोग रेलवे काउंटर भागते हैं, जो भी नज़दीकी तारीख में उन्हें टिकट मिल जाए रिजर्वेशन कराते हैं, भागते हैं। आपने उसको इतना महंगा कर दिया, इतना महंगा कर दिया कि आपातकालीन की कीमत ज्यादा हो गई। इमरजेंसी में किसी को भागना हो तो उस इमरजेंसी के चक्कर में मां के गहने बेचने पड़ेंगे। ये फ्लैक्सी के चक्कर में कौन सी सुविधा आपने दे दी कि विश्व स्तरीय सुविधाएं प्राइवेट कंपनियां दे सकती हैं, आप नहीं दे सकते? क्या तर्क है भैया? इस तर्क को समझेंगे ना आप, कुछ तो जवाब दीजिए, जवाब आप नहीं देंगे। प्रवीण झा जी नमस्कार, संतोष पांडे जी जी नमस्कार। कोई अब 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 आपके इस तर्क को मैं कैसे खारिज करता हूं, देखिए कि वो उनके आने से विश्व स्तरीय सुविधाएं हो जाएंगी प्राइवेट कंपनियों के।
हम सबने रेल की यात्राएं की हैं। ये मजेदार है आज का टॉपिक। सर के प्रवक्ताओं के कहना है कि प्राइवेट सेक्टर में काम प्रोफेशनल होता है और सरकारी में मात्र खाना पूर्ति। तो इन्हीं की सरकार है ना, इनकी सरकार में अगर खाना पूर्ति हो रही है तो मतलब जिम्मेदारी से सरकार नहीं चला रहे हैं ना काव्या जी, तो ऐसी सरकार की क्या जरूरत? जिस सरकार के रहते हुए सिर्फ खाना पूर्ति हो रही है उस सरकार को बने रहने का क्या अधिकार है? तो इस्तीफा दें जाए। हाँ, ये, ये मनोज जी आपकी बात से मैं बिल्कुल सहमत हूं, बिल्कुल सहमत हूं मनोज यादव जी। तो अब जरा इनका ये जो तर्क है कि भाई विश्व स्तरीय सुविधाएं मिलेंगी, तो इनके विश्व स्तरीय सुविधाओं का सच जान लीजिए। धीरू भाई नमस्कार। आईआरसीटीसी का काम है रेलवे में हम लोगों को खाना देना। असित कुमार ठाकुर जी, देखिए मेरे नाम के एक सज्जन मिल गए, वाह क्या बात है। हाँ, प्रवीण झा जी लिख रहे हैं अंधभक्ति में सब कुछ बंटा बंटादार हो रखा है, अघोषित आपातकाल की स्थिति बनी हुई है। अरे कंपनी राज की स्थिति बनी हुई है प्रवीण भैया, अभी आपातकाल तो है ही, ये कंपनी राज। मैं आगे अब इसको बताता हूं। हम सब लोग ट्रेन की यात्रा कर चुके हैं और ट्रेन में खाना देने का काम आईआरसीटीसी का है। अंशु झा जी नमस्कार, कुमार निशांत भैया नमस्कार। आईआरसीटीसी का काम है हमें आपको खाना देना। साधारण गाड़ियों की तो बात छोड़ दीजिए, राजधानी से हम सब ने यात्रा की है, सूखी रोटियां, बेस्वाद सब्जियां, घटिया चाय, सब कुछ बकवास होता है आई आईआरसीटीसी का। चूंकि यात्रा कर रहे होते हैं, पेट में कुछ डालना होता है, इसलिए हम तमाम लोग ट्रेन का वो खाना खा लेते हैं। असित कुमार ठाकुर जी कह रहे हैं अगला प्रधानमंत्री शादीशुदा होना चाहिए ताकि वो मन की बात बीवी से करे और काम की बात जनता से। भाई मैं शादीशुदा हूं असित कुमार ठाकुर जी। <laughs> तो आईआरसीटीसी की सूखी रोटियां, घटिया सब्जियां हम सब खा चुके हैं ना, घटिया दाल। ऐसा ही होता है ना विश्व स्तरीय सुविधाओं की जो आप बात कर रहे हैं। इसी आईआरसीटीसी को भारतीय रेलवे ने दिल्ली से लखनऊ और मुंबई से अहमदाबाद के बीच चलने वाली तेजस ट्रेन की जिम्मेदारी दी है। ये निजीकरण कोई अब नहीं होने जा रहा है, हमारी दो गाड़ियां पहले से निजी कंपनी चला रही है। आईआरसीटीसी एक निजी कंपनी है। अमिट्रोनी राज, अच्छा नमस्कार। तो आईआरसीटीसी दो गाड़ियां पहले से चला रही है, दिल्ली से मुंबई और लखनऊ, दिल्ली से लखनऊ और मुंबई से अहमदाबाद के बीच जो तेजस एक्सप्रेस है ये आईआरसीटीसी चला रही है। वही आईआरसीटीसी जो हमें आपको ट्रेन में खाना और चाय देती है। पीयूष रंजन जी धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए। वो दो गाड़ियां पहले से चला रही हैं, कौन सी विश्व स्तरीय सुविधाएं उसने दे दी है जरा बता दीजिए हमें।
इस सरकार में तर्क के लिए कोई स्थान नहीं है, विश्वास करने की आदत डालनी पड़ेगी, अपना सबका कल्याण <laughs> करेंगे। 600 करोड़ मतदाताओं की आस्था जुड़ी हुई है। जी प्रभात कुमार तिवारी जी, ये सब एक बहाना है, एक number competition and excellent business model को निजी कंपनियों के हाथों में देने का प्रयास है। यही सच्चाई है प्रभात जी, बिल्कुल यही सच्चाई है। सभी तर्क बकवास है इनके। जो जो अच्छी कंपनियां हैं उसको ये निजी कंपनियों को सौंप रहे हैं, जो जो हमारे नवरत्न थे सबको ये सौंप रहे हैं। बिल्कुल सच्चाई है आपकी। तो इनका ये तर्क भी बकवास है कि इससे विश्व स्तरीय सुविधाएं मिलेंगी। सड़क के किनारे ठेले पर जो खाना मिलता है ना, उससे भी घटिया खाना होता है आईआरसीटीसी का, और इन जैसी कंपनियों के हाथ में ट्रेन चली जाएगी तो आपको विश्व स्तरीय सुविधाएं ये लोग दे देंगे। ये तर्क पता नहीं कहां से लोग तर्क लाते हैं। खैर, तो सच्चाई ये है, सच्चाई ये है कि ये तैयारी है रेलवे को पूरी तरह से निजी कंपनियों के हाथ बेचने की, और झूठ की पोटली से निकाल निकाल कर तर्क रखे जा रहे हैं। निजी कंपनियां मनमाने तरीके से पैसे वसूलेंगी, ये भी सच है। हवाई जहाज से ज्यादा महंगी यात्राएं होंगी अब आपकी, ये भी जान लीजिए। हवाई जहाज से ज्यादा तो तेजस, कई बार तेजस की यात्रा कई बार हवाई जहाज से महंगी हो जाती है। बिहार के मुख्यमंत्री और पूर्व रेल मंत्री नीतीश कुमार ने, पढ़ लूं जरा, ये लिख रहे हैं प्रणव प्रणव प्रभाकर पांडे जी लिख रहे हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री और पूर्व रेल मंत्री नीतीश कुमार ने रेलवे में निजीकरण के अच्छा उनका विरोध किया है। हालांकि उन्होंने यह भी कहा है कि वह रेलवे की कुछ सेवाएं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप यानी पीपीपी मोड से, मैं तो कह रहा हूं पीपीपी मोड से गवर्नमेंट भी चले <laughs> क्या दिक्कत है, ये वो मानने को अब तैयार नहीं होंगे। हाँ, अमृत तिवारी हैं। मुर्तजा अली जी, इस सरकार को गरीबों की कोई चिंता नहीं है सर। हाँ सही है। तो तेजस की यात्रा जो लोग करते हैं वो जानते हैं कि कई बार तेजस के टिकट की कीमत हवाई जहाज के टिकट से ज्यादा हो जाती है। ये स्थिति होगी, आप जान लीजिए, तैयार रहिए अब इसके लिए, तैयार रहिए कि अगर अचानक आपको कहीं जाना पड़ा तो भारतीय रेलवे उस अचानक की कीमत हवाई जहाज से ज्यादा वसूल लेगी आपसे, उसकी तैयारी चल रही है। और रेलवे कर्मचारी यूनियन से अब कोई उम्मीद मत कीजिए। ट्रेड यूनियन इस पूरे देश में ट्रेड यूनियन अब ताकतवर नहीं बचे हैं। इसके अलग अलग कारण है, धर्म के नाम की राजनीति, जाति के नाम की राजनीति, इन दो राजनीतियों ने ट्रेड यूनियन को बर्बाद करके रख दिया। आनंद पांडे जी नमस्कार। तो ट्रेड यूनियन अब कुछ नहीं कर पाएंगे। रेलवे कर्मचारी यूनियन इस निजीकरण को रोकने की स्थिति में नहीं है, वो तेजस को नहीं रोक पाए, वो इस स्थिति में अब है ही नहीं कि वो रोक पाएंगे। जो लोग हैं नौकरियां कर रहे हैं, जो रिटायर हो जाएंगे हो जाएंगे, नई नियुक्तियां नहीं होनी है, प्राइवेट कंपनियां ट्रेन चलाएंगी, उनके स्टाफ होंगे और वो गाड़ियां चलाएंगी।
मतलब रेलवे पर कंपनी राज स्थापित करना ही इनका पहला लक्ष्य है। राजीव रंजन कश्यप जी बहुत देर से आप जुड़े हैं, नमस्कार, स्वागत है आपका। रेलवे पर कंपनी राज कुछ दिनों में स्थापित हो जाएगा और इसी के साथ एक तैयारी चल रही है कोयला पर भी कंपनी राज स्थापित करने का। हमारे पूरे कोयला भंडार पर कंपनी राज स्थापित करने की तैयारी चल रही है। रेलवे के बाद सरकार सीधे कोयला को भी निजी कंपनियों के हाथ सौंपेगी, पहले रेलवे को सौंपेगी, फिर कोयला सौंपेगी और धीरे धीरे देश के हर सेक्टर पर कंपनी राज होगा। कंपनी राज की चर्चा मैं शुरू में ही कर चुका हूं। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, उसने भारत की हुकूमत ब्रितानियों को सौंप दी थी। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस तक हम गुलाम रहेंगे, फिर कंपनियां आ रही हैं। कंपनी राज धीरे धीरे कदम बढ़ा रहा है। नमस्कार।